StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल। इतिहास गवाह है प्रोग्राम में आपका स्वागत है। Was Alexander really undefeated? Welcome to StudyIQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, alexander the great या sikandar महान का नाम हम बचपन से ही सुनते आए हैं। एक ऐसा योद्धा जिसके बारे में कहा जाता है कि उसने कभी कोई युद्ध नहीं हारा। यहां तक कि उसके नाम पर कहावत ही बन गई, जो जीता वही sikandar. लेकिन क्या सच में sikandar ने अपनी जिंदगी में हमेशा जीत ही देखी थी? क्या दुनिया में ऐसा कोई भी योद्धा नहीं था जो sikandar को चैलेंज कर पाया हो? और क्या alexander the great सच में ग्रेट था? आज हम इन्हीं सब सवालों के जवाब समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि आखिर alexander को ग्रेट कहा ही क्यों जाता है, और उसके बाद जानेंगे कि ऐसा कहना कितना सही है और कितना गलत। तो आइए शुरू करते हैं। Birth and lineage. Alexander का जन्म 356 बीसी में मैसिडोनिया की कैपिटल पेला में हुआ। ये मैसिडोनिया के राजा फिलिप द सेकंड और उनकी वाइफ ओलिम्पियाज की संतान थे। alexander का बचपन अपने फादर फिलिप द सेकंड द्वारा किंगडम के एक्सपेंशन की शौर्य गाथाओं को सुनते हुए बीता। खुद alexander ने भी छोटी उम्र में ही अपनी योग्यता दिखाना शुरू कर दिया था। वो सिर्फ 16 वर्ष के थे जब उनके फादर मैसिडोनिया का चार्ज उन्हें सौंपकर खुद ईस्ट में बिजेंटियम के अगेंस्ट कैंपेन के लिए चले जाते हैं। अपने फादर की एब्सेंस में alexander थ्रेशियंस नाम के रिबेलियस ट्राइब को क्रश कर देते हैं। रिवॉर्ड के तौर पर इन्हें इस ट्राइब्स की टेरिटरी में एक नए टाउन की स्थापना की मंजूरी मिल जाती है, जिसका नाम ये अपने ही नाम पर एलेक्जेंड्रोपोलिस रखते हैं। आने वाले समय में alexander ऐसे बहुत से टाउन्स की Foundation करने वाले थे। दोस्तों, बाकी ग्रीक स्टेट्स मैसिडोनिया को एक बैकवर्ड प्लेस मानते थे, लेकिन प्रिंस alexander को पूरे ग्रीस में जो बेस्ट एजुकेशन मिल सकती थी वो दी गई। 343 बीसी में जब alexander 13 साल के थे, तब उनके फादर फिलिप एरिस्टोटल को उनका रॉयल ट्यूटर बनाने के लिए इनवाइट करते हैं। 3 साल तक फिलोसोफर एरिस्टोटल ने प्रिंस को शिक्षा दी। एरिस्टोटल की फिलोसफी ने alexander की लाइफ को काफी इन्फ्लुएंस किया। 340 बीसी में बिजेंटियम के अगेंस्ट फिलिप के कैंपेन की वजह से एथेंस और थीब्स मैसिडोनियंस के खिलाफ मैदान में आ जाते हैं। इनका मुकाबला 338 बीसी में किरोनिया नाम की जगह पर होता है। लेटर ट्रेडिशन 18 साल के alexander को कैवलरी चार्ज लीड करने का श्रेय देते हैं, जो कि इस battle का आउटकम डिसाइड करता है। हालांकि इसका कोई हिस्टोरिकल एविडेंस हमें नहीं मिलता।
यहाँ यह सही है कि प्रिंस alexander ने किरोनिया को इस battle में फाइट किया था और इसमें मैसिडोनियंस की कंक्लूसिव जीत भी हुई थी। इस जीत के बाद फिलिप खुद को सभी ग्रीक स्टेट्स के लीडर की तरह प्रेजेंट करते हैं और उनकी इस पोजीशन को 337 बीसी में कॉरिंथ में हुई कांग्रेस में फॉर्मली एक्नॉलेज किया जाता है। इस लीग ऑफ कॉरिंथ में लिए गए रेजोल्यूशंस में एक रेजोल्यूशन पर्शिया पर वॉर डिक्लेयर करने का भी था, जिसमें फिलिप को कन्फेडरेट फोर्सेस का कमांडर बनाया गया था। 336 बीसी में 10,000 ट्रूप्स के साथ एक एडवांस गार्ड ईस्ट की तरफ आगे भी बढ़ जाती है, लेकिन उसी समर अपनी बेटी की शादी में फीस्ट के दौरान अपने ही एक कोर्टियर द्वारा फिलिप का मर्डर हो जाता है। ऐसा भी कहा जाता है कि इस मर्डर कंस्पिरेसी में alexander और उनकी मदर भी शामिल थी, क्योंकि फिलिप और alexander के रिश्ते खराब होने लगे थे और कहीं ना कहीं alexander को यह डर था कि कहीं फिलिप उनकी जगह किसी और को अपना उत्तराधिकारी न घोषित कर दें। खैर, कंस्पिरेसी में alexander का हाथ हो या ना हो, लेकिन फिलिप की मृत्यु से मैसिडोनिया की राजगद्दी तो उन्हें मिल ही गई। इस तरह 336 बीसी में 20 साल की उम्र में Alexander किंग ऑफ मैसिडोनिया बन जाते हैं। लेकिन उनके जैसा एम्बिशियस इंसान मैसिडोनिया से कहाँ संतुष्ट होने वाला था। तो आइए देखते हैं किस तरह alexander दुनिया जीतने की अपनी जर्नी शुरू करते हैं। Rise of Alexander as world conqueror. दोस्तों, फिलिप की मृत्यु के बाद लीग ऑफ कॉरिंथ तुरंत ही उनके बेटे alexander को उनकी जगह पर कमांडर इलेक्ट कर देती है। लेकिन लीग के मेंबर्स के बीच की ये यूनिटी ज्यादा देर तक नहीं रहती। थीबन्स लीग के अगेंस्ट विद्रोह कर देते हैं, जिसके बाद 335 बीसी में alexander थीब्स पर आक्रमण कर देते हैं और 6000 लोगों को मार दिया जाता है। थीबन की टेरिटरी को उसके नेबर्स में डिवाइड किया जाता है। जिंदा बचे थीबन्स को गुलाम बना लिया जाता है। इसके बाद alexander मैसिडोनिया को रीजेंट के कंट्रोल में छोड़कर निकल जाते हैं एक लंबी जर्नी पर। 334 बीसी में alexander कुछ 5000 कैवलरी और 30,000 फुट सोल्जर्स के साथ ईस्ट की तरफ मार्च करते हैं, ग्रीस और पर्शिया के बीच की पुरानी दुश्मनी को सेटल करने के लिए। रिवर ग्रैनिकस के पास इनके बीच battle होता है। Alexander कैवलरी चार्ज को लीड करते हैं और पर्शियन आर्मी को तहस नहस कर देते हैं। हजारों पर्शियन सोल्जर्स को बंदी बना लिया जाता है। इनमें से ज्यादातर को तो मार दिया जाता है, लेकिन करीब 2000 को चेन्स में मैसिडोनिया भेज दिया जाता है, माइंस में स्लेव लेबर की तरह काम करने के लिए। इसके एक साल बाद इसस नाम की जगह पर खुद Persian emperor Darius the third द्वारा लेड पर्शियन आर्मी को हरा दिया जाता है। Alexander एम्परर की मदर, उनकी वाइफ और चिल्ड्रन को कैप्चर कर लेते हैं। हाँ, लेकिन उन्हें पूरी कर्टिसी के साथ ट्रीट किया जाता है।
इस तरह महज 18 महीने के समय में alexander ने एनाटोलिया यानी मॉडर्न टर्की के रीजन से पर्शियंस का सफाया कर दिया, जहां पिछली दो शताब्दियों से उनका अधिकार था। अब वो कोस्ट के अलोंग साउथ की तरफ आगे बढ़ते हैं, यानी आज के सीरिया, लेबनान और इजराइल वाले रीजन से होते हुए। यहां मौजूद पोर्ट्स मेडिटेरेनियन में पर्शियन फ्लीट के होम बेसेस हुआ करते थे। इन पर कब्जा करके Alexander पर्शियन फ्लीट की कमर तोड़ देना चाहते थे। साथ ही एम्पायर की सिटीज के साथ इनका कॉन्टैक्ट भी खत्म करना चाहते थे। 332 बीसी की ऑटम तक Alexander इजिप्ट पहुंच चुके थे। यहां मौजूद पर्शियन गवर्नर तुरंत ही सरेंडर कर देते हैं। सर्दियां Alexander इजिप्ट में ही बिताते हैं और 331 बीसी की स्प्रिंग में नॉर्थ ईस्ट यानी मेसोपोटामिया की तरफ आगे बढ़ते हैं। यहां वो पर्शियन एम्परर डेरियस को गोगमेला की डिसाइसिव battle में हरा देते हैं। अब पर्शिया की राजधानी ग्रेट पर्सेपोलिस सिटी के लिए उनका रास्ता खुल चुका था। ग्रीक्स और पर्शियंस के बीच चले लंबे वॉर्स के कंक्लूसिवली एंड करने के सिंबॉलिक जेस्चर के तौर पर Alexander 330 बीसी में जर्सीज की पैलेस को जला देते हैं, ये साफ करने के लिए कि अब पर्शियन एम्पायर को कौन रूल करेगा। Alexander पर्शियन एम्परर की सेरेमोनियल ड्रेस और कोर्ट रिचुअल्स अडॉप्ट कर लेते हैं। इसके बाद अगले दो साल तक Alexander अपने न्यूली एक्वायर्ड एम्पायर का दौरा करते हैं और किसी भी कोने से आई विद्रोह की आवाज को दबा देते हैं और ग्रीक सेटलमेंट्स एस्टैब्लिश करते हैं। पर्शियन एम्पायर अफगानिस्तान तक फैला हुआ था और इस सब पर Alexander का ही कब्जा था। लेकिन दुनिया जीतने निकले Alexander यहां पर भी रुकने वाले नहीं थे। 327 बीसी में वो माउंटेन पासेस के थ्रू इंडिया तक पहुंच जाते हैं। आइए देखते हैं इंडिया की ये जर्नी उनके लिए कैसी रहती है। Alexander in India. दोस्तों, इंडिया पर कब्जा करने की इच्छा के साथ Alexander पर्शियन वॉर के बाद इंडिया की तरफ मार्च करते हैं। पर्शियंस ने उन्हें चेतावनी दी थी कि इंडिया के दरवाजे पर पहुंचकर बहुत से ग्रेट रूलर्स मिट्टी में मिल चुके हैं। लेकिन Alexander कहां डरने वाले थे। वो इंडिया को हराकर इस रिकॉर्ड को भी तोड़ देना चाहते थे। हालांकि इंडिया पहुंचने पर उन्हें पर्शियंस के शब्दों की असली स्ट्रेंथ का पता चलता है। अपनी मदर को लिखे एक लेटर में Alexander कहते हैं कि मैं ऐसी जगह पर इन्वॉल्व हूं जहां के लोग शेर की तरह बहादुर हैं, जहां की जमीन पर रखा हर एक कदम स्टील की वॉल की तरह मेरे सोल्जर्स को कन्फ्रंट कर रहा है। आपने तो सिर्फ एक Alexander को इस दुनिया में जन्म दिया है, लेकिन इस धरती की तो हर एक मां दुनिया में एक Alexander को लेकर आई है। Alexander द्वारा लिखे गए इन शब्दों से हम समझ सकते हैं कि इंडिया में उनका समय सरल तो नहीं रहा होगा। वैसे तो इंडिया पर हुए Alexander के इन्वेजन की काफी चर्चा होती रहती है, कैसे उन्होंने इंडिया के नॉर्थ वेस्ट के किंगडम्स को हराया या तक्षशिला के राजा अंभी ने उनके सामने सरेंडर कर दिया। लेकिन सबसे ज्यादा अगर कुछ पॉपुलर है तो वो है पौरव किंगडम के राजा porus से उनका युद्ध।
पौरव किंगडम पंजाब में चेनाब और झेलम रिवर के बीच लोकेटेड था, जो आज के पाकिस्तान में आता है। ऐसा माना जाता है कि king porus ने यहां 340 बीसी से लेकर 317 बीसी तक राज किया था। alexander अपना दूत भेजकर king porus से समर्पण करने के लिए कहते हैं, लेकिन porus उन्हें जवाब देते हैं कि वो उनसे युद्ध के मैदान में मिलने के लिए तैयार हैं। इसके बाद दोनों के बीच झेलम के किनारे युद्ध होता है, जिसे ग्रीक सोर्सेज में battle of hydaspes कहा गया है। king porus के पास ऐसी आर्मी यूनिट थी जिसका सामना मैसिडोनियंस ने पहले कभी नहीं किया था। इनके पास एक विशाल सेना थी जिसमें हजारों की संख्या में इन्फेंट्री, कैवलरी, चैरियट्स और एलिफेंट्स थे। युद्ध शुरू हो जाता है और दोनों ही तरफ से भीषण नरसंहार होता है। alexander के लिए युद्ध को जारी रखना काफी मुश्किल हो जाता है। वो खुद बुरी तरह घायल हो चुके थे और युद्ध में अपने बहुत से सोल्जर्स को भी खो चुके थे। इसके लिए वो युद्ध रोकना चाहते थे। लॉस तो राजा porus को भी काफी हुआ था, लेकिन फिर भी वो युद्ध जारी रखे हुए थे। ग्रीक हिस्टोरियन एरियन लिखते हैं कि alexander ने अम्बी को king porus के पास भेजा, उनके साथ दोस्ती करने और युद्ध विराम करने के लिए, लेकिन porus ने उनका प्रस्ताव ठुकरा दिया और अम्बी पर ही अटैक कर दिया। हालाँकि अम्बी किसी तरह अपनी जान बचाकर निकल आए। alexander ने और भी बहुत लोगों को porus से दोस्ती के लिए भेजा, लेकिन वो सभी ऑफर्स को नकारते रहे और किसी भी कीमत पर युद्ध जारी रखने के पक्ष में थे। इसके बाद alexander ने मीरोस को भेजा, जो कि king porus के क्लोज फ्रेंड हुआ करते थे। उनके कहने पर फाइनली porus युद्ध रोकने और alexander के साथ मुलाकात के लिए मान गए। alexander porus से पूछते हैं कि उन्हें किस तरह ट्रीट किया जाए, जिसके जवाब में वो कहते हैं एक राजा की तरह। इसके बाद alexander पूछते हैं उन्हें और क्या चाहिए, तो porus कहते हैं इसमें जो भी आता है, यानी उन्हें उनका किंगडम चाहिए और उसका राजा भी उन्हीं को रहना है। alexander के पास रिट्रीट के अलावा और कोई रास्ता नहीं था। लेकिन ग्रीक हिस्टोरियंस ने लिखा है कि king porus ने alexander के सामने सरेंडर कर दिया था। इस बात में कितनी सच्चाई है, इसे समझने के लिए बस एक सवाल ही काफी है, वो ये कि alexander जैसा राजा जो कि पूरी दुनिया पर राज करना चाहता था, जो इस दुनिया का अकेला राजा बनने का ख्वाब देखता था और जो पूरे इंडिया को जीतना चाहता था, वो battle of hydaspes के बाद वापस क्यों चला जाता है? अगर सच में उन्होंने राजा porus को हरा दिया था तो वो आगे बढ़कर बाकी के इंडिया को क्यों जीतने की कोशिश नहीं करते? और सबसे बड़ी बात, क्या alexander का दिल सच में इतना बड़ा था कि जीतने के बाद भी उन्होंने king porus को उनके किंगडम का राजा बने रहने दिया?
जबकि हम देख चुके हैं कि इससे पहले की बैटल्स में alexander कितने रूथलेस थे। इसलिए ग्रीक हिस्टोरियंस की इस बात पर यकीन करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि history वही लिख रहे थे और अपने राजा को हीरो दिखाना उनका एक मकसद जरूर था। इसलिए कई बार फैक्ट्स को नजरअंदाज करके उन्होंने अपने किंग्स के फेवर में लिखा। कोई और सोर्स न होने के कारण हम ब्लाइंडली ग्रीक सोर्सेस को फॉलो करते हैं और alexander को वर्ल्ड कॉन्करर मान लेते हैं। लेकिन हमें जरूरत है कुछ कठिन सवाल पूछने की और history की ऐसी कहानियों का असली सच बाहर लाने की। इसीलिए हम ये सवाल पूछ रहे हैं कि क्या alexander सच में अनडिफीटेड था? जो जीता वही sikandar की जगह, कहीं ऐसा तो नहीं जिसके हाथ में थी इतिहास लिखने की कलम, उसी ने sikandar को महान बना दिया। आपकी इस पर क्या राय है? हमारे साथ कमेंट्स में जरूर शेयर कीजिए। studyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।